नमस्ते पॉडकास्ट में आप सभी दर्शकों का स्वागत है और आज की हमारी मेहमान है srishti राजपूत, जो कि गोपालगंज से हैं और ताइक्वांडो प्लेयर रह चुकी हैं और अभी यूट्यूब, इंस्टाग्राम और फेसबुक यानी कि सोशल मीडिया पे बहुत अच्छा काम कर रही है, काफ़ी पसंद की जा रही है। तो आइए उनसे बातचीत करते हैं और हाँ, ये एपिसोड उनके साथ पहला है, आगे भी हम उनके साथ एपिसोड करेंगे, तो बने रहिए। नमस्ते पॉडकास्ट में आपका स्वागत है।
Thank you so much.
का हाल बा?
एकदम गर्दा।
<laughs> आ, शुरू से शुरू करते हैं हम लोग। आ, कहाँ से अभी पढ़ाई लिखाई आपकी?
मेरे गाँव से ही हुई है।
गांव से ही हुई, बताइए।
अ, 3 से लेकर 8 क्लास तक मिडिल स्कूल में पढ़े हैं और गवर्नमेंट स्कूल में, और उसके बाद 9th में गए तो वहाँ से, वो भी तो गवर्नमेंट ही था, 9th 10th 11th 12th भी वहीं से हुआ है।
अच्छा, गवर्नमेंट। ओके। हाँ।
और 12th के बाद हमारी जो हुई थी पढ़ाई, वो ग्रेजुएशन जो हमारा था वो मोतिहारी से हुआ, चंपारण से।
ओके।
3 साल का वहीं से ग्रेजुएशन हुआ मेरा।
कैसा रहा फैमिली का सपोर्ट जब आप कंटेंट क्रिएटर बनना चाहें? बताया घर पे?
उम, कंटेंट क्रिएट हाँ बताया ना।
अच्छा, बता के, हाँ।
और ब्लॉग्स में आप देखते होंगे मम्मी का ज़्यादा ही भागीदारी रहता है।
हाँ, सब लोग इंक्लूड रहते हैं।
हाँ, तो पहले तो थोड़ा सा था कि लड़की है पढ़ लेगी, अच्छा जॉब कर लेगी, शादी भी अच्छे घर में हो जाएगा, तो इस पृथ्वी में जो हमारा जन्म हुआ है वो सफल हो जाएगा, ऐसा वाला सीन था।
हाँ।
बट जब मैं पटना आई पढ़ने के लिए, अ, बीपीएससी करने के लिए आई थी, तो जब मेरे को लगा कि मुझसे नहीं निकल रहा है, नहीं होगा, तो मैंने पेरेंट्स को अपने बेवकूफ़ नहीं बनाया। उनसे कहा कि मेरे से नहीं हो रहा है, हम कोई पार्ट टाइम जॉब कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या सर्वाइव कर पाते हैं।
हम्म।
अब गाँव में फिर वापस नहीं जा सकते थे क्योंकि लोग बातें बनाते कि गई थी कुछ करने, बिना किए ही कुछ आ गई।
हम्म। हाँ, लौटना बहुत दुखदाई होता है।
हाँ, तो इसलिए सोचा कि पटना में ही कुछ करते हैं, कौन जानता है कि क्या कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, थोड़ा सा ही पैसा का जॉब कर रहे हैं, बट कर तो रहे हैं कुछ।
पर जॉब बुरा नहीं है, मतलब काम काम है।
हाँ, लेकिन पैसे भी मैटर करता है ना। अब यहाँ पे है कि दिन भर काम करवाते हैं और जो पेमेंट होता है वही 8 से 10 हज़ार रुपया होता है।
हाँ, बिल्कुल मैटर करता है। हम्म।
इसमें पटना के लिए तो बहुत ही मुश्किल है सर्वाइव करना, बहुत ज़्यादा,
मुश्किल है, हर जगह मुश्किल है और आज के टाइम में तो बहुत मुश्किल है।
बहुत ज़्यादा।
आ, कैसे सोचा कि कंटेंट क्रिएटर बनना चाहिए, क्योंकि आप तो ताइक्वांडो फाइटर हैं ना?
<laughs> मैं बताऊँ तो मेरे जैसी लड़की सोच ही नहीं सकती है। अभी क्या बोलना ये भी नहीं पता है मुझे। <laughs> ये जो है ना, ये एकदम ही खसका हुआ है मेरा। हम लोग कहला ना हिल गइल बाटे बिहार के लोग जैसे बोलेला।
<laughs> हाँ।
तो अभिषेक जी से हम उनके जन्मदिन पे मिले थे जब उनके 1 लाख फॉलोअर्स कंप्लीट हो गए थे, तो उन्होंने मीटअप रखा था गांधी मैदान में, तो हमने भी उनको मैसेज करा था।
हम्म।
हमें अच्छा लगता था उनका रैपिडो का वीडियो या कुछ भी वो बनाते थे वो, तो हमने उनको बोला कि सबके लिए मीटअप रखे हैं तो हम लोग भी आ सकते हैं क्या, ऐसा मैंने पूछा तो उन्होंने कहा सबको ही आ सकता है।
हम्म।
उसी दिन हम उनसे मिले थे और दोस्ती हुई थी हमारी। काफ़ी सारी चीज़ें ऐसे, अ, एक जैसे लग रही थी कि उनको लगा ऐसा मेरे बात करने के तरीके से। मैं शुरू से ही बहुत बोल रही हूँ, कुछ भी बोलने मैं सोचती नहीं थी ज़्यादा।
हम्म।
तो उनको लगा कि ये लड़की कर सकती है।
वो तो दिखता है वीडियो में। नहीं, बिल्कुल रॉ रहता है मतलब ये झिझक में अ, सोचे समझे आप जो करते हो अ, शायद उसी की वजह से आपके जितने चाहने वाले हैं
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, मैं ज़्यादा कोशिश करती हूँ कि मैं चीज़ों को रॉ दिखाऊँ, लोगों से कनेक्ट कर पाऊँ, नहीं तो लोग फ़ैशन स्टाइल वाली ब्लॉग बना रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं, अपने आप में बहुत अच्छा कर रहे हैं।
हाँ। हुँ।
बट मैं सोचा कि मुझे अगर सर्वाइव करना है तो मुझे कुछ यूनिक, कुछ नया करना पड़ेगा।
हुँ।
और मैंने घिसी-पिटी चीज़ों को नहीं किया, किसी को कॉपी नहीं किया, खुद का एक मिक्सचर तैयार किया जिसमें इंग्लिश, हिंदी और भोजपुरी हमारी जो ब्लॉग्स होती है उसको मिक्स कर दिया, जो लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, स्पेशली हमारे गाँव की वीडियोज़ को।
हुँ। आपको एक चीज़ मैं बताता हूँ थोड़ा-सा सॉरी।
जी, जी, जी।
अ, मैं घर पे था, तो एक हैं मेरे पड़ोसी वो अपने बच्चों को डाँट रहे थे कि भोजपुरी बोल रहा है वो।
हाँ। हाँ।
हाँ, कि मतलब भोजपुरी बोलेगा तो क्या ही पढ़ेगा-लिखेगा, खराब हो जाएगा।
हुँ। हुँ। तो हम यही बोलेंगे ना इस इस मामले में अगर हम वहाँ रहते तो हम यही बोलते कि भोजपुरी हम ई खातिर ना सॉरी भोजपुरी हम ए खातिर ना बोलेनी कि भाषा ह, भोजपुरी हम ए खातिर बोलेनी कि हमर माई ह और माई के केहू गाली दी तो बर्दाश्त से बाहर वाली चीज़ बा, है ना?
हाँ।
वही बात है।
सही बात बा। अ, ताइक्वांडो आप अ, शुरू किया, कब शुरू किया खेलना?
ताइक्वांडो हमने 2014 में शुरू किया जब हम 9th क्लास में थे 2014-15 के बीच में जो एडमिशन होता है उसी टाइम। 1-2 महीने के बाद हमारे स्कूल में एक ट्रेनर आए थे जो कराटे का 23 दिन का ट्रेनिंग देने वाले थे, 23rd डे का।
हुँ। अच्छा।
तो हमने उसमें जॉइन किया, हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था और उससे पहले भी हम गाँव में बहुत कांड कर देले रहनी। मने केहू के धाके थोप दी।
ऐसा ही?
बिना मतलब के कि ना वो अगर गलत नज़र से देखलन तो उनका के मारे के बा बस इहे एगो उद्देश्य बा, <laughs> धोबे के बा।
हाँ।
तो पापा जी घर के लोग भी बहुत परेशान रहते थे कि लड़की पैदा हुई है, हरकत एकदम लइका वाला बा।
लड़के। हाँ।
तो ऐसे ही स्कूल गए थे और सूट सलवार भी पहनते थे ना बहुत मोटे थे हम, मतलब समझिए कि किसी पे अगर गिर गए ना चिपा जाएगा वो। <laughs> तो हम गए हुए थे वहाँ पे तो देखे कि सर आए हुए हैं सिखाने के लिए, तो बहुत सारी लड़कियाँ उसमें आगे जा रही थी।
हुँ।
लास्ट का एक सीट बचा हुआ था तो मैंने बोला कि सर हम भी फॉर्म भर दे क्या? तो उन्होंने कहा करो। तो उस टाइम भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था क्योंकि कराटे था, टच एंड बैक गेम होता है, आप ज़्यादा मार नहीं सकते हैं पावर में।
हुँ।
तो जब मैं खेलने लगी, मेडल्स आने लगे तो मुझे लगा यार टच वाली गेम में मज़ा नहीं आ रहा है, थूरने वाला चाहिए। तो ताइक्वांडो को चूज़ किया, ये नॉकआउट गेम होता है, इसमें अगर लग भी जाता है चोट तो माइंड नहीं करना है क्योंकि ये गेम ही ऐसा है।
कभी ऐसा हुआ आपके साथ कि
हाँ, बहुत चोट लगा है मुझे, बहुत ज़्यादा। मतलब अभी समझिए कि हम प्रॉपर हेल्थ रेस्ट कर रहे हैं, पूरा हेल्थ मेरा ख़राब हो चुका है, मेरा बैकबोन थोड़ा-सा टूटा हुआ है, तो डॉक्टर ने बोला है कि कंप्लीट रेस्ट करो।
हुँ। रेस्ट करने को।
हाँ, 2 साल का।
तो अभी आप नहीं खेल रहे हो?
बहुत सारी चीज़ें गँवानी पड़ती है, लोगों को लगता है बस अ, अलग-अलग जगह घूमने जा रही है, मैच खेल रही है, मेडल ला रही है, लाइफ इसका सेट है। और ब्लॉग में भी अगर आप देखिए ना तो अगर मैं कुछ चीज़ को डालती हूँ, किसी भी चीज़ को, तो लोगों को लगता है यार पैसा पे पैसा छाप रही है।
अ,
कुछ चीज़ें बिना पैसे के भी होते हैं।
हाँ।
खेसारी लाल यादव जी का एक डायलॉग बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ था बीच में कि अगर अपने घर पे हम किसी का करते हैं जिससे भाईचारा है, उससे हम 51 रुपया लेते हैं।
हुँ।
उनसे कोई पूछा था कि आप कितना रुपया चार्ज करते हैं?
हुँ।
तो उन्होंने कहा कि अगर मेरे घर का फंक्शन है तो हम 51 रुपया 11 रुपये में भी कर देंगे, अगर बाहर का है तो 51 लाख भी लेते हैं, 5 लाख भी लेते हैं।
हुँ।
तो वही सारी चीज़ें हैं कि जहाँ हम लोग का व्यवहार बन गया वहाँ हम लोग पैसे नहीं देखते हैं और सब कुछ पैसा तो बिल्कुल ही नहीं है। मेरे लिए तो ये एकदम ऑप्शनल के तरीके से है पैसा।
पहले था कि पैसे से ही चलना है, बट अब मेरे लिए ऑप्शनल है वो, क्योंकि सब कुछ मिल गया है मुझे।
हाँ। संतुष्टि सुख है।
बहुत ज़्यादा। अरे पैसा है, लोग बोलते हैं माल हुआ तो ताल हुआ वरना कुत्ता के हाल हुआ।
<laughs>
यही वाला हाल अपन सुधार लेने वाले।
हाँ, ये अच्छा था।
<laughs>
अच्छा, घर में क्या रिएक्शन रहा जब आप बताएँ कि मैं ताइक्वांडो वगैरह करूँगी ऐसा कुछ?
अरे घर वाले तो चाहते थे कि चल जाए कहीं।
हाँ, चल जाए।
और क्या।
एन
इतना बोले ना, इतना उद्वास मचा दिए थे अपने घर में, उनको लगता था कि इसको कुछ करना चाहिए।
हुँ।
पापा
क्योंकि अपने यहाँ लड़कियाँ थोड़ा-सा सॉफ्ट होती हैं ना कि वो मतलब सॉफ्ट क्या ही होती है वैसे तो
आज देखिए फादर्स डे है तो अपने पिताजी के लिए एक ही बात कहेंगे कि अगर वो ना होते तो शायद मैं यहाँ पे भी नहीं बैठी होती।
हुँ।
अ, मम्मी का तो रोल बाद में शुरू हुआ है, असली रोल जो है वो मेरे पिताजी का शुरू हुआ है जब उन्होंने मम्मी से लड़ा और बोला कि खेलेगी ये मैच। गांव के लोग ताना देते थे कि फलानवा की लड़की बिगड़ जाएगी। अब समझिए कि हम गेम खेलने जाते थे, 4 दिन 5 दिन स्टे करना होता था, 3 दिन का मैच, एक दिन आने जाने में जो भी दिल्ली अगर इधर उधर चले गए तो। तो यही लोग ताना कि कौन जानता है कि पढ़ने जा रही है कि अपने भाषा में, एकदम गांव वाला भाषा में।
हम्म।
तो हमने किसी को जवाब देना जरूरी नहीं समझा, बट पापा जी ने ये बोला कि जिस दिन हमको लोग मुंह पे बोल देंगे उस दिन हम जवाब दे देंगे, और तुम कुछ ऐसा करो कि लोग बोले ही ना।
इसे बात हाँ।
अब तो हम गांव जाते हैं तो लोग मिलने के लिए आते हैं कि अच्छा कर रही है, मजा आ रहा है, बहुत अच्छा।
मज़ा आता है अब।
बस फोटो नहीं खिंचाना है उनको, उनको ये बात कहना है कि अच्छा कर रही हो, मजा आ रहा है। ना ही तुमने कभी कपड़ों से उस तरीके से दिखाया। हालांकि हम लोग इस जनरेशन के हम लोग कपड़ों को छोटा नहीं कर सकते हैं, बात तो नज़र की नहीं नजरिए की होती है।
नहीं, वो वो ज़रूरत है और जो कब
आप देखिए लोग बोलते हैं ना जैसा देश वैसा भेष। अगर आप बिहार के छोटे से गांव में हैं और वहाँ क्रॉप टॉप पहन के घूम रहे हैं तो लोग तो बातें बनाएंगे ना।
हुँ।
आप जहाँ अगर पढ़ने जा रहे हैं वहाँ पे आपकी सोच डेवलप हो गई है तो आप उसके हिसाब से जिए, आपको कोई नहीं बोलेगा।
उसके हिसाब से यही।
और लोग बोले ला देसी मुर्गी विलायती बोल वाला हाल हो जाता है कि 10 दिन अ, टाउन में रह के आए और गांव में लगे बोला हे डैड क्या हाल चाल है।
हाँ।
तो ये सब हम लोगों से नहीं होता है। हम लोग आज भी अगर पापा डांट दे तो पीछे हाथ करके सर नीचे करके सुनते हैं। वो वाली सीन है हमारे यहाँ।
सही बात है।
और अभी पटना है तो कोई पूछ नहीं रहा है, हम लोग ठीक है अपने हिसाब से जी रहे हैं, तो सिचुएशन के हिसाब से चलना चाहिए।
हुँ। तो क ये मुझे एक चीज़ बताइए जैसे कि आप ताइक्वांडो फाइटर रही, फिर कंटेंट क्रिएटर हो गई, ये दोनों की लाइफ बहुत डिफरेंट है, है ना?
हम्म। बहुत ज़्यादा।
तो कैसे मैनेज करते हैं? क्योंकि आप जब ताइक्वांडो करती होंगी तो एक रूटीन सेट होगा, प्रॉपर डाइट, प्रॉपर स्लीपिंग और इसमें तो कोई टाइम नहीं है।
कोई टाइमिंग नहीं है। अ, पहले रूल ये था कि 5 बजे उठ के ग्राउंड में, ठीक है, नहीं तो डंडे बजेंगे।
हाँ। हाँ।
अब ट्रेनर नहीं मारेगा, घर वाले मारेंगे, क्योंकि उन्होंने अपना पूरा दाव लगा दिया है कि लड़की कुछ करेगी, अ, खेल कोटा से जॉब लेगी।
अच्छा। लगा लिया था।
तो हम लोग का जो टाइम होता था, जैसे ही रनिंग करके आएंगे एक घंटा डेढ़ घंटा, मम्मी चना मूंग ये सब मीठा ये सब दे देती थी। उसके बाद से प्रॉपर गांव में थे तो पूरा सेट था।
हुँ।
पटना आए सब गड़बड़ हो गया। मैच खेलने जाते थे, लेकिन मैच खेलने से पहले भी हम एक ग्लास जूस तक नहीं पिया, इतना टाइम नहीं है हमें। और प्रेशर अलग माइंड पे कि क्या होगा मैच में। अब देखिए कि सीनियर प्लेयर जब जूनियर से हारता है ना तो बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, और जूनियर अच्छा खेल रहा है तो सीनियर तो हारेगा ही ना।
क्या
तो ये प्रेशर हमेशा रहता था कि अगर बच्चे लोग हम लोगों के कैटेगरी में आ रहे हैं तो उनसे थोड़ा अच्छा करना है, भले हारना है लेकिन अच्छा करके हारना है।
हारेगा ही।
तो ये भी प्रेशर रहता था। और रही हमारी ये वाली जर्नी, तो मैंने कभी सोचा ही नहीं था कि हमें इस फील्ड में आना है। और अभिषेक जी का तो हम बार बार थैंक यू बोलते ही हैं कि उन्होंने क्या ऐसा देखा कि ये लड़की कर सकती है, क्योंकि उनकी दोस्त बहुत सारी है, लड़कियां बहुत सारी दोस्त है, लड़के बहुत सारे हैं, और उन्होंने मुझे ही सिखाया, मतलब उन्होंने कुछ देखा।
हाँ, नो डाउट।
बहुत सारे लोगों को उन्होंने सिखाया है जो लोग आज पूछते भी नहीं हैं, और हम लोग साथ में ये भगवान की कृपा है और लाइफ का ये सब पार्ट है, ये सब झेलना ही पड़ेगा।
हाँ, ये तो चलता रहता है। हुँ। हाँ।
तो काफ़ी सारे,
और ऐसे लोग आगे भी मिलेंगे, ऐसा नहीं है, मिलते रहेंगे।
और मुझे ऐसा लगता है कि मैं पहले ही बहुत ज़्यादा खुश थी, इस वाले लाइन में आके थोड़ा सा मेरा टाइम टेबल, शेड्यूल, खुशी, हैप्पीनेस सब खत्म हो गई है।
वही एग्ज़ैक्टली मैं पूछना चाह रहा था क्योंकि एक प्लेयर अपने
लोगों को लगता है कि एक कैमरा खोल दिए, वीडियो बना दिए, डाल दिए, रीच आ गया, उसका लाइफ तो सेट है, जगह जगह घूमने जा रही है, सब कुछ तो बहुत अच्छा है।
हुँ।
सिर्फ आप घूमने जाओ ना, एक बार आप पहाड़ पे सौ सीढ़ियाँ चढ़ के दिखाओ, निकल जाएगा हेकड़ी वहीं पे।
हुँ। हाँ।
मज़ा तो आता है जो सिनेमैटिक्स फोटो हम लोग दिखा देते हैं, उसमें बहुत मज़ा आता है, लेकिन उसके ऊपर जो चढ़ते हैं ना, बहुत डिफिकल्ट वाली होती है, बहुत ज़्यादा।
उसके पीछे की चीज़ें बहुत डिफ़िकल्ट होती है। जैसे अभी हो रही है, यहाँ।
<laughs> नहीं, इतना तो चलेगा ना, बहुत डिफिकल्ट वाली होती है।
<laughs> हाँ।
और सबसे ज़्यादा तो आपको स्ट्रांग रहना पड़ेगा फिजिकली, चढ़ना है मेंटली भी, और अकेले सर्वाइव कर रहे हैं, सोलो ट्रिप कर रहे हैं, तो हर एक चीज़ परफेक्ट होनी चाहिए।
मेंटली भी।
सिर्फ वीडियो के भरोसे तो आप कहीं घूमने बिल्कुल ही मत जाइए, सबको कह रहे हैं बार बार।
हुँ। हुँ।
जी।
अ, बिहार में खेल का प्रभाव तो कम है। खेलते हैं वैसे लेकिन एक जो जैसे हरियाणा वगैरह को हम देख लें, जिस तरीके से अ, प्रोत्साहित किया जाता है, वैसे तो यहाँ बहुत कम है, बहुत कम।
कुछ बोल दें तो
आप कैसे देख रही हैं इसको?
देखिए, यहाँ के जो प्लेयर्स हैं ना, उनको ये लोग दीमक की तरह खा रहे हैं, धीरे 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 धीरे। एक होता है ना कि एक ही बार खा जाए, वो अपना देख लेगा क्या करना है उसको।
हाँ।
जैसे मुझे लोग खा रहे थे, मुझे पता चला तो मैं साइड हो गई। अभी इन दो सालों में मेरा हेल्थ सही होगा तो मैं खेलूंगी भी कि नहीं मुझे नहीं पता है।
साइड हो गई। हुँ।
अगर रेफरीशिप करने का मौका मिले तो मैं मना नहीं करूंगी। या फिर बच्चों को अगर मैंने जो स्टॉक पे आपने सुना होगा बोला था कि लड़कियों के लिए मुझे एक एकेडमी खोलना है, जो लड़कियां मुझे मैसेज करती है कि दीदी पैसे तो नहीं है बट मैं आपकी तरह बनना चाहती हूँ।
अच्छा। हुँ। हुँ।
तो मैं तो अभी कुछ भी नहीं हूँ, लेकिन बनाने में थोड़ी सी आप लोगों की हेल्प जरूर कर सकती हूँ, अपना एक फ्री में एकेडमी डाल के।
हुँ।
वो मैं हमेशा से बोलती आ रही हूँ। अभी मैं शायद उस काबिल नहीं हुई हूँ कि सब कुछ अकेले मैनेज कर पाऊँ, बट कोशिश हमारा पूरा है, हम जल्द से जल्द इसमें लगे हुए हैं करें। और अगर बिहार पे आते हैं तो हम भी बिहार से ही खेलते हैं, और एक बार यूपी से भी खेले हैं।
हाँ।
और बिहार की अपेक्षा अगर बोला जाए, खेले तो बहुत जगह याद भी नहीं होगा।
कहाँ-कहाँ खेली हैं आप? 2-3 बताइए।
चार पांच बार तो दिल्ली से ही मेडल है हमारा।
हाँ, मथुरा।
मथुरा गए थे, हाँ, और और कहाँ गए थे बिहार में तो लगभग स्टेट ये सब होते रहते तो गए ही हैं। डिस्ट्रिक्ट मैच खेले ही हैं, सिलेक्शन भी बहुत ऊपर ऊपर जगह पे हुआ है, बट खींच दिया गया ना ऐसे।
हाँ, पॉलिटिक्स तो हर जगह है।
अगर आपको लगता है कि आप स्मूथ चल रहा है, मतलब कि अच्छा नहीं चल रहा है आपकी ज़िंदगी में, उखड़-पुखड़ होना ही चाहिए, सब कुछ इतनी आसानी से नहीं मिलनी चाहिए।
हुँ। हुँ।
और यहाँ पे अगर देखा जाए तो पहली बात कि लड़कियों को मौका ही नहीं दिया जाता है, और कुछ लड़कियाँ बिहार में, और कुछ लड़कियाँ अगर लड़ के झगड़ के आती भी है तो दूसरे नंबर पे आते हैं समाज, कि लोग क्या कहेंगे।
बिहार में? समाज।
अगर आप मरते हो ना तो वो लोग अर्थी के कंधा देने नहीं आते हैं, घर के ही काम आते हैं, है ना?
हुँ।
वही सारी चीज़ें हैं कि पेरेंट्स को भी ये चीज़ समझना चाहिए कि लोग क्या कहेंगे, हम ये सोच के अपने बच्चों पे ये प्रेशर ना डालें।
तो समाज हुँ।
तो लोग लोग जो पैसा कमाते हो वो मांग लो आप, बच्चों से क्यों मांग रहे हो? लोग जो कहेंगे उनसे आप सब कुछ कर लो, बच्चों को क्यों प्रेशर दे रहे हो, है ना?
हुँ। जैसे कि आप कह रही हैं कि ब समाज तो है, दोनों चीज़ें हैं, दोनों तरह के लोग हैं, अच्छे भी हैं, बुरे भी हैं। और गाँव की जैसे आप बात कर रही हैं कि लोग बातें बनाते हैं, तो बिल्कुल बनाते हैं। मैंने भी देखा हुआ है कि कुछ लड़कियाँ पढ़ने जाती हैं, तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अ, यहाँ तक रखते हैं कि कितने बजे निकलती है, फलाना की बेटी क्या पहन के जाती है।
करेक्ट करेक्ट हाँ। मैं हाफ़ पैंट पहन के रनिंग करती थी, पैर दिखते थे।
हाँ।
तो उस टाइम उस टाइम क्या मैं नाइन्टीज़ की तो हूँ नहीं, इधर की हूँ।
हुँ।
तो उस टाइम लोग कहते थे कि टांग दिखावा जाती है फलानवा की लड़की।
हाँ।
अब रनिंग तो भाई सूट सलवार में पॉसिबल नहीं है ना, अब फुल जीन्स में भी पॉसिबल नहीं है, तो कंफर्ट के हिसाब से कपड़े पहनने चाहिए।
होगा नहीं, हाँ।
अगर आप कंफर्टेबल हैं क्रॉप टॉप में, आप क्रॉप टॉप पहन के घूमिए। अगर आप कंफर्टेबल है एथनिक में, वो पहन के घूमिए। जैसे मैं अभी कंफर्टेबल थी एथनिक में आने का, मैं ऐसे आई। मेरे को कोई जज नहीं कर सकता कमेंट्स में या कहीं पे भी कि पॉडकास्ट में भी इसने सूट सलवार पहना है ऐसा। ये हमारी कल्चर है।
पॉडकास्ट में भी तो पहन ही सकते हैं, अगर हम पहन रहे हैं तो पहनेंगे।
करने वाले कहीं पे भी लिखते हैं।
हाँ।
अच्छा, हमारी वीडियोज में ऐसी क्या होती है कि लोग गाली दे देते हैं, कुछ ऐसा वल्गर चीज़ें की हो या फिर डबल मीनिंग बातें की हो या कुछ भी नहीं करते हैं, गालियाँ लोग देते हैं।
तो आपकी वीडियो में ऐसा कुछ आता है गाली?
और मैंने एक चीज़ शुरू की है कि जो लोग भी गाली देता है ना, उनकी प्रोफाइल को खोल के बस लीगल एक्शन ले लेते हैं। अब उनको ये नहीं पता, कुछ भी लिख देते हैं ना माँ बाप के बारे में, कुछ भी लिख देते हैं, माँ की गाली दे देते हैं ये लोग।
क्यों क्यों गाली क्या गाली देते थे? कुछ कुछ अच्छा, उनको लग रहा है कि आप गलत कर रहे हो।
हाँ, क्योंकि वो लोग डाउनलोड होके आए हैं, ठीक है, उनको पास माँ से और इमोशन से कोई मतलब नहीं है, क्लियर, ठीक है।
मतलब नहीं है।
वो लोग पैदा ही नहीं हुए माँ के कोख से, इसलिए वो लोग किसी की भी माँ को गाली दे देते हैं मुँह उठा के, तो उनको जवाब देना हमारे बस में है। अब कितना सहेगा आदमी, इसीलिए अब हमने एक शुरू किया है। बहुत सारे हमारे मित्र हैं पुलिस में, स्थायी दरोगा, प्रोफाइल भेज देते हैं, वो लोग छानबीन करके लीगल एक्शन डायरेक्ट ले लेते हैं, दोबारा गाली नहीं आती है, लिख के देती हूँ मैं।
हुँ। बहुत अच्छी बात है ये, आप अपने लिए आवाज़ नहीं उठाओगे तो फिर कोई नहीं उठाएगा।
लड़कियों को सहना ही नहीं है, बस अपने लिए लड़िए, लोग लोगों का कोई मतलब नहीं है।
पर मैंने जहाँ तक आपकी वीडियो देखी मुझे तो बहुत बढ़िया लगा कि आप एकदम बिल्कुल बिंदास सा बोले जा रहे हो, जो है आप कर रहे हो।
तो वही तो मैं कह रही हूँ ना कि देखिए 99% 99% जो 99% ऑडियंस है ना, बहुत लव करती है हमसे, और 1% जो है ना, जो बीमार मानसिकता के हैं, जो बीमार हैं, उनको पागल नहीं कह सकते, उनको बीमार कह सकते हैं।
वैसा कुछ गाली देने वाला मुझे नहीं दिखा कि आप मतलब कोई आके गाली दे। हाँ। हुँ। हुँ। हुँ।
जो लोग कुछ भी किसी के भी, वो लोग हमारे ही नहीं, वो लोग किसी के भी वीडियो पे लिखते हैं, उनका काम ही वही है।
उनका काम ही है सबको गाली देना।
वो जन्म ही इसीलिए लिए हैं लोगों को डिमोटिवेट करके आगे बढ़ाए उसको। और
तो ऐसा भी होता है ना बीच-बीच में कि अगर कोई अ, ग्रो कर रहा है सोशल मीडिया पे तो कुछ लोग रखे हुए हैं वैसा कि कमेंट करके वैसे डाउन करके रिपोर्ट वैसा भी है कुछ?
फिर ऐसा कुछ नहीं कह सकते हैं क्योंकि मैंने अभी कभी ऐसा फेस नहीं किया है।
हाँ।
अगर ऐसा कुछ होता भी है तो अच्छी चीज़ है, इसको ना पॉजिटिव वे में लेनी है।
हुँ।
पॉजिटिव लेंगे ना तो आगे बढ़ेंगे।
अब हम ये क्यों ना सोचे कि 80% लोग हमारे लिए अच्छा लिख रहे हैं और 20% की गाली लिखने से हम डिमोटिवेट क्यों हो जाएँ भाई?
और 20% तो ठीक है, कुछ लोग तो होने भी चाहिए।
80% लोग अच्छा तो कह रहे हैं। जितने भी लोग जो भी वल्गर चीज़ें रील्स में करते हैं, उनसे तो हम काफ़ी अच्छा कर रहे हैं।
<laughs> ना कमेंट नहीं करना चाहिए, उसे गाली नहीं लिखनी चाहिए।
हाँ, आप मेरी कमेंट्स को किसी की भी वीडियो पे जल्दी नहीं देखिएगा।
हाँ।
मुझे लिखने ही नहीं आता कि मैं क्या लिखूँ।
मैं मैं मतलब खुद भी नहीं लिख पाता अब। हैप्पी बर्थडे के बाद मेरे को समझ नहीं आती बर्थडे है तो उसके बाद क्या लिखूँ?
मेरे को होता है ना कि हाँ, <laughs> वही मेरे को होता है कि एक इमोजी है हार्ट वाला, एक ऐसे वाला, उसको दे दिया, बोला बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा कर रहा है।
ठीक है। हाँ। और आप ये सब इमोजी में भी मैं सोचता हूँ कि अच्छा इनको भेज दूँ, कहीं कुछ और ना सोच ले वो।
हुँ।
तो मैं बस स्माइली के साथ भेज देता हूँ, अगर बहुत ज़्यादा किया तो।
मुझे खुद ही नहीं पता था, लेकिन पता नहीं ये लोग शब्द कहाँ से लाते हैं। ख़ैर इनकी बात करके पॉडकास्ट को ख़राब नहीं करेंगे, कंटिन्यू करते हैं।
हाँ, हम पॉज़िटिव रहते हैं।
जी, बी पॉज़िटिव।
बिहार की जो भी लड़कियाँ हैं, जो ताइक्वांडो या किसी भी प्लेस से जुड़ना चाहती हैं, तो उनके लिए क्या कहेंगे आप?
अ, अब देखिए हम एक बात कहें कि हमको बहुत सारे डीएम आते हैं कि दीदी हमारे घर वाले नहीं मानते हैं कि हम ये चीज़ करें।
मतलब एक कुछ हुँ। हुँ।
उनको स ट्रस्ट ही नहीं होता है कि हम ये चीज़ कर सकते हैं। तो मैं उनसे यही कहती हूँ कि पहले तो आप अपने पेरेंट्स को ट्रस्ट दिलाओ, क्योंकि उनके बिना कुछ भी पॉसिबल नहीं है।
बिल्कुल।
आप अगर सोचते हैं कि माता-पिता हमें अ, बोल रहे हैं कि ये चीज़ मत करो और हम किसी लड़के के चक्कर में आके कह रहे हैं, वो लड़का कह रहा है कि अरे तुम कर सकती हो।
इन्फ्लुएंस हो गए।
हाँ, तुम कर सकती हो, तुम करो।
हुँ।
आपका जब तक यहाँ से ना करे ना, आप किसी चीज़ के लिए घर से बाहर निकलो ही मत। लोग छोड़ देंगे आपको बीच में, ठीक है?
और घरवालों को राज़ी करो, आप उन्हें अ, दिखाओ, बताओ।
उन्हें आप मनाओ, उन्हें आप ट्रस्ट दिलाओ कि पापा-मम्मी मैं ये कर सकती हूँ, मैंने भी दिलाया। मेरे लिए भी छोटे से गाँव से आकर के शहर में 3 साल, 4 साल से हूँ, सर्वाइव करना बहुत मुश्किल था। अब उस स्टेज पे आ गई हूँ कि मैं अपने पेरेंट्स को बोल पाती हूँ और उनको ट्रस्ट दिला पाती हूँ कि मैं ठीक हूँ और मैं कुछ गलत नहीं कर रही हूँ। आपको भी यही करना।
और मैं बताऊँ आपको, सभी माता-पिता ना चाहते हैं कि आप अच्छा करो।
अच्छा करो, जी।
बस थोड़ा-सा डर जाते हैं चीज़ों को लेकर, समाज को देखे और वो एक चाहते हैं कि आप सेटल हो जाओ, अच्छे से लाइफ़ अपना एन्जॉय करो।
हुँ, समाज को देख के, माहौल को देख के। जी।
तो इसलिए थोड़ी बहुत जो अ, रोक-टोक होती है, वो होती है, लेकिन अगर आप सच में करना चाहते हो और आप यकीन दिला रहे हो, तो वो एग्री करते हैं।
बिल्कुल। ज़रूर करते हैं। अच्छा माता-पिता ने अपनी ज़िंदगी जी ली है, वो आपको आपके जैसा क्यों ढालेंगे?
हुँ।
वो तो चाहेंगे ना कि मेरे बच्चे अच्छा करें। अब आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना अच्छा करते हो और क्या अच्छा करते हो।
हाँ। हुँ।
अगर आप गलत राह पे जा रहे हो तो रोकेंगे, अब वो लगेगा उस टाइम आपको ज़रूर लगेगा कि यार ये हमेशा रोकते हैं, लेकिन वो किस लिए रोक रहे हैं, इस वे को भी आप देखो।
बिल्कुल रोकेंगे। हुँ।
हमेशा एक नेगेटिव चीज़ों को नहीं देख सकते, पॉज़िटिव को भी देखो कि अगर इस चीज़ के लिए रोक रहे हैं तो इसका पॉज़िटिव क्या असर हो सकता है।
हाँ।
ठीक है? तो दोनों तरीके से देखने की ज़रूरत है और एट the end माता-पिता ही काम आने वाले।
और उनको सुनना चाहिए हर किसी को क्योंकि वो जहाँ आप हो, वो गुज़र चुके हैं उस दौर से।
हुँ।
अब कुछ चीज़ें नई हैं, गैप है, वो अलग बात है, पर सुननी बहुत ज़रूरी है।
जी।
हुँ। अभी आपकी क्या प्लान है? अ, ताइक्वांडो आप करना चाहें करना चाहती हैं या फिर ये कंटेंट क्रिएटर या फिर
मैं जैसे ही कोई बोलता है ना मेरे गेम के बारे में तो प्राउडली प्राउड तो होता है कि मैंने आठ साल गंवाए हैं अपने इसमें और आठ साल में कुछ नहीं कर पाई।
हाँ। बिल्कुल।
और थोड़ा सा हँसी इसलिए आता है ना कि पटना में ना हर दस कदम पे एक एकेडमी है।
हो।
हर दस कदम पे। और हर वो लोग चाहते हैं कि हम उनके लिए काम करें या फिर उनके पास आए या फिर जो भी।
फिर?
अब पर्सनली किसी को नहीं बोल सकते हैं।
हाँ।
एसोसिएशन लोग बना लेते हैं और बोलते हैं कि यहाँ से खेलो इसका वैलिड है, यहाँ से खेलो इसका वैलिड है।
हुँ।
और जब वो मैच खेल के आप आओगे ना तो बोलेंगे अरे यार ये तो ओपन मैच था, इसका कोई वैल्यू नहीं है। ऐसा होता है, मेरे साथ भी हुआ था।
हुँ।
जब एक नियम लागू हुआ था बिहार में कि आप जो भी मैच खेल रहे हैं नेशनल एसोसिएशन वाला मैच, ताइक्वांडो हो गया, बॉक्सिंग हो गया, कोई भी हो गया, उसका अगर मेडल जो भी आएगा सर्टिफिकेट, उसके बेस पे आपको खेल कोटा से नौकरी दी जाएगी।
हुँ।
और थोड़ा सा मैं लिख कर रही हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा है कि प्रॉपर इन्फॉर्मेशन है कि नहीं, बट ऐसा कुछ आया था और हमारे ट्रेनर ने भी बोला था कि तुम लोग अच्छे से मेडल मारो, तुम लोग का जॉब हो जाएगा।
हुँ।
लड़कियों को खास करके उन्होंने बोला था, जब मैं अपने शहर से ही करती थी। तो उसके बाद ये लोग क्या करते हैं कि एकेडमी खोलते हैं और उसका एसोसिएशन बनाते हैं और फिर बोलते हैं कि हमारे यहाँ सौ पचास बच्चों को सिखाते हैं, छोटे छोटे बच्चों को ग्रो करवाते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
और जब मैच वो खेल के आते हैं तब वो बोलते हैं, सॉरी, तब वो बोलते हैं कि यार इस मैच का वैल्यू नहीं था, अगला मैच के लिए ट्रेनिंग करो। फिर वो अगला मैच खेलते हैं, फिर ये बोलते हैं ये तो ओपन था, तुमको तो एसोसिएशन खेलना है।
हुँ।
तो एक बात बताओ, दस हज़ार रुपये एक मैच में लगता है, रहना खाना ट्रैवलिंग आना जाना टिकट, ऐसा भी नहीं है कि तुम लोग स्पॉन्सर कर रहे हो।
हुँ। हुँ।
और एक बच्चे से तुम लोग चलो दस नहीं आठ पाँच भी लेते हो और ओपन मैच है उसका वैल्यू ही नहीं है तो क्यों खिलाते हो भाई? एक्सपीरियंस ही कराना है तो बाहर की टीम अपने बिहार में उतारो ना, बिहार से बाहर पैसे क्यों खर्च करवा रहे हो?
सही बात। हुँ।
अपने बिहार में स्टेडियम नहीं है।
बिहार में नहीं होते मैच?
बिहार में सिर्फ डिस्ट्रिक्ट क्या बोलते हैं स्टेट होता है, और पटना शहर है तो पटना का डिस्ट्रिक्ट होता है।
बस, वही तो मैं कह रहा था कुछ टाइम पहले कि वो जो है वैसा दिखता नहीं है, खेल-कूद का यहाँ माहौल तो मतलब क्या ही है।
मतलब अब मैं तो नहीं आने वाली हूँ।
नहीं आने वाले हो, तो प्रॉपर यही कंटेंट ही बनाओगे।
हाँ यही चलेगा, इसी में आगे देखेंगे क्या कर सकते हैं। और इसमें भी ऐसा नहीं है कि बहुत अपार पैसा आ रहा है कि रोज मैं बंगला और गाड़ी खरीद सकती हूँ। तो यहाँ पे एसोसिएशन लोग बनाते हैं और घर में ही क्लब खोल लेंगे, इतना बड़ा स्पेस मिला उसी में खोल लिया और चला रहे एकेडमी। अच्छी चीज़ है और समाज को बढ़ावा दे रहे हैं वो लोग, सेल्फ डिफेंस सिखा रहे हैं लड़कियों को कि आत्मनिर्भर बनो।
चलाइए, सिखाइए अच्छे से।
और मैं भी ट्रेनिंग कराती थी जब गोपालगंज में थी, तो चार स्कूल हमें मिला था जिसमें से हमें पच्चीस पच्चीस सौ रुपये पर स्कूल से मिलता था।
हुँ।
तो चारों स्कूल में हम लोग ताइक्वांडो सिखाते थे और लड़कियों को खास करके हम ज़्यादा ही सेल्फ डिफेंस सिखाते थे कि आप कैसे अपनी बचाव कर सकते हो।
हुँ, हुँ।
तो उसमें भी लोग बहुत ज़्यादा कमेंट पास किए थे कि दस गोड़ा पकड़ ली तो क्या कर ले वो लोग इन।
मतलब समझ नहीं आता इस समाज का सोच।
तो क्या सुपर पावर बना दी उनका क्या सुपरमैन बना दी?
मतलब समाज का ना सोच नहीं प पहचान में आता है कि भाई तुम कहना क्या चाहते हो कि हम तुम्हारे पे एक साथ 20 लोग पकड़ने वाले हैं मुझे। हम 1-2 को डील कर ले रहे हैं और खुद में ये अ, चीज़ दिमाग में अपने डाल ले रहे हैं कि मैं बहुत अच्छी हूँ और मैं कर सकती हूँ।
हाँ। हुँ।
इस ये काफ़ी नहीं है, डिमोटिवेट करना ज़रूरी है। लोग बढ़ने ही नहीं देना चाहते हैं और ये सिर्फ़ लड़कियों के साथ ही नहीं होता है, लड़कों के साथ भी होता है।
लड़कों के साथ भी है।
मैं एक तरफ़ा बात कर ही नहीं सकती और ना ही मैं यहाँ ज्ञान देने के लिए बैठी हूँ।
जैसे आप कुछ
मुझे खुद का ज्ञान नहीं है, मैं दूसरों को क्या दूँगी?
हुँ।
बस जो मेरे साथ हुई है, मैं वो चीज़ें बता रही हूँ।
हुँ। हाँ, ऐसा तो है, सिर्फ़ लड़कियों के साथ नहीं है, लड़कों के साथ भी है।
हाँ, अगर आप बिहार से हैं और आस-पास से भी देख रहे हैं तो अच्छी चीज़ है और अगर आप अपने पेरेंट्स को मना लेते हैं कुछ करने के लिए, तो ये और भी ज़्यादा अच्छी चीज़ है।
हुँ।
तो ये नहीं सोचिए कि बिहार का गेम है और हमें सपोर्ट नहीं मिलेगा, आप करिए, पेरेंट्स सपोर्ट ज़रूर करेंगे। हमने अपना मैच किसी के दबाव में आके नहीं छोड़ा है, हमने खुद से छोड़ा है। जब मैंने देखा कि अब मुझसे नहीं होगा, बहुत अच्छा पेरेंट्स ना एक वक़्त के बाद बोलने लगते हैं कि कितना दिन और, जॉब होगा क्या, कर लोगी क्या?
हुँ।
तो लगता है यार थोड़ा-सा चेंज स्विच कर देना चाहिए और इसको बैकग्राउंड में कर देना चाहिए।
चेंज चेंज करके मज़ा आया आपको?
बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है।
घूमने को भी मिल रहा है आपका।
क्योंकि अभी जो मैं कर रही हूँ ना, ये मैं करने के लिए शायद बनी थी। सही गाइडलाइन नहीं मिल रहा था, जो अभिषेक जी आकर के हमें दे दिए।
ओके।
सही दिशा कोई नहीं दे रहा था, जो मिल रहा था 10 दिन वीडियो बनवा रहा था और लेडीज़ पुलिंग वही।
साइड।
टिकटॉक पे भी बहुत अच्छा वीडियो बना रही थी, तब तक टिकटॉक टिकटॉक बैन हो बंद हो गया।
बैन हो गया।
फिर मेरी एक दोस्त ने बताया कि इंस्टाग्राम पे भी सेम चीज़ें कर सकती है, तो मैंने रील बनाना शुरू किया था और सबसे पहला जो मेरा वीडियो वायरल हुआ था, सुनिएगा उसे और इसका ना एक छोटा-सा भी फ़ॉर्मेट मुझे दे दीजिएगा, ठीक है?
हाँ, हाँ। ठीक, बिल्कुल दे देंगे।
<laughs> कि मेरी दोस्त एक है अ, नाम नहीं लूँगी नहीं तो मारेगी यहीं से हमको।
अच्छा।
उसका ना ब्रेकअप हो गया था।
ओके।
<laughs> तो उसके लिए ना मैंने कैसे ही बोल दिया था मज़ाक-मज़ाक में कि दिल तोड़ के जाता रहा त का समझत तारा ज़हर खा लेम।
हाँ।
हम उसके लिए बोल रहे थे खुद पे ये चीज़ करके कि दिल तोड़ के जाता रहा त का समझ तारा ज़हर खा लेम, तोरा इश्क के बेवफ़ाई के हम नादानी समझ लेम, बिहारी हई।
हाँ, हाँ।
तोरा इश्क के बेवफ़ाई के हम नादानी समझ लेम, आ जौना गाँव में होई तार बियाह, वही गाँव से मुखियाई लड़ लेम। <laughs> ये चीज़ मैंने उसको बोली और उसने बोला रोना बंद किया और बोल रही है यार इसको रिकॉर्ड करके डालना, बहुत अच्छा है।
हाँ।
तो जब दूसरी बार मैं बोला ना तो बनावटी टाइप का लगने लगा।
हाँ, पहली दफ़ा में जो निकल गया, निकल गया।
निकल गया वो निकल गया। फिर मैंने बहुत सारा प्रैक्टिस किया एक साँस में बोलने का क्योंकि एडिटिंग नहीं आती थी कि कट-कट करके भी अगर बोलते हैं तो इसको जोड़ा जा सकता है, ऐसा कुछ स्किल नहीं था मेरे में।
हुँ।
मैंने एक साँस में बोलने के लिए शॉर्ट टेक लिया और शॉर्ट टेक में यहाँ पे कॉलर पे छोटा-सा माइक लगा के बोला और डाला। ऐसा बूम हुआ वो वीडियो।
शुरू में किस तरीके की मु- मु- मुश्किलें आती थी ज- शुरू में किस तरीके की मुश्किलें आती थी जब आप वीडियो बनाती थी?
लिप सिंक अ, क्या चीज़? अ, मुश्किल किसी चीज़ की नहीं है, सबसे ज़्यादा मुश्किल है गाँव का घर है लाइटिंग का, कभी भी लाइट कट जाता था और वीडियो बनाना तो मोटो था ही नहीं। मैं बीपीएससी के साइड साइड में इसको करती थी क्योंकि 8 घंटे 9 घंटे कंटिन्यू पढ़ाई करने के बाद माइंड एक थोड़ा-सा अलग ही दिशा में जाने लगता है, डिप्रेशन जैसा आप फ़ील करने लगेंगे।
हाँ। हुँ। हाँ।
इसको हँसने-खेलने के लिए थोड़ा-सा लिप सिंक का वीडियो बना लिया, थोड़ा-सा घर वालों के साथ हँस कंटेंट नहीं बनाती थी, लिप सिंक बनाती थी, खुद के लिए बनाती थी।
खुद के लिए आप बनाती थी बस वो फ्रेश होने के लिए।
हाँ, तो 3-4 हज़ार फॉलोअर्स थे और जैसे ही ये वाली वीडियो डाली, ऐसा वो हुआ इंस्टाग्राम पे समझिए कि गोपालगंज का कोई बच्चा अभी ये लाइन बोला है तो बहुत लोग पहचान गए होंगे कि अरे ये वही srishti राजपूत है जो अभी लाइफ विद srishti के नाम से है, तो बहुत लोग पहचान गए होंगे। तो गोपालगंज का कोई ऐसा बंदा या बंदी नहीं थी जिसने अपनी स्टोरी पीस को नहीं लगाया था, मतलब इतना वायरल हुआ था। और अलग-अलग पेजेस ने भी उठा के इसे डाला था जो काफ़ी चला था।
हुँ।
उसके बाद से तो 10,000 11,000 फॉलोअर्स हो गए और 10,000 फॉलोअर्स के बाद हम अभिषेक जी से मिले और हमारा कंटेंट की जर्नी शुरू हो गई, जो कि शायद मैं इसके लिए बनी थी और मुझे बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है इसमें बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गई एकदम।
फिर वहाँ से थोड़ा-सा आप हाँ। बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है ना?
हाँ।
अभी क्या सोच के मतलब कंटेंट आप पहले लिखती होंगी या बिल्कुल वैसा ही मतलब थोड़ा-सा तो कुछ तो होता होगा ना कि हाँ, चलो इस तरीके से आज बनाते हैं।
मेरा लिखती हूँ मैं। मेरा एक सबसे खास चीज़ है कि बीपीएससी में बहुत ज़्यादा लिखवाया जाता है। मेंस का जब होता है ना, लिखने का ना यहाँ काम होता है कि कुछ भी अगर पॉइंट याद आया ना तो मेरी मिनी व्लॉग में देखा हमने एक व्हाइट बोर्ड भी लगवा दिया है, उसी पे फटाक से छाप देते हैं कि भूले नहीं कि ये लाइन हमको करनी है।
लिखने की ट्रेनिंग यहाँ काम आ रही है। हुँ।
तो लिखने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। दो डायरी मेरी भर गई है कंटेंट लिखते लिखते।
हुँ।
जर्नी कोई भी होती है वो इतना आसान नहीं होता है। इसमें भी मैं आई, सबको लगता है पटना में एक लड़की आई फटाक से धमकी और इसका अब एक मिलियन होने वाले हैं यूट्यूब पे।
हाँ।
उस एक मिलियन के पीछे की मेहनत जो है, हमारे हाथ में इंजेक्शन लगा रहता था, टाइफाइड हो गया था बीच में, डेंगू हो गया था, लगा हुआ है, फिर भी मैंने काम नहीं रोका है।
हुँ, हुँ।
ब्रांड प्रमोशन होते हैं, वो लोग ना माइनर मिस्टेक नहीं बर्दाश्त करते हैं तो डील कैंसिल हो जाती है, ठीक है।
हुँ।
तो वो सब भी मैंने किया है, जा जा के शूट किया है, गर्मी में ठंडी में, जैसे जो सिचुएशन होता था उसमें।
हुँ, हुँ।
उन लोग बस एक मिनट की वीडियो बेड पे बैठते हैं चाय कोल्ड ड्रिंक के साथ और देख के बोलते हैं कि ज़िंदगी हो तो इसकी जैसी।
हुँ।
एक बार निकलिए, बहुत लोग बना रहे हैं वीडियो। जब अभिषेक जी ने मुझे सिखाया था तो मैं तीसरे नंबर पे थी जो पटना में वीडियो बनाती थी।
अच्छा।
हाँ, एक हमजा भाई है, एक अभिषेक जी थे और तीसरी मैं थी मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि मैंने और किसी को नहीं देखा था। देखा भी होगा तो लोग थोड़े थोड़े फॉलोअर्स में थे। अब बहुत ज़्यादा लोग फ़ोन में वीडियो बनाने लगे, अब तो भर गए हैं।
अब तो भर-भर के हैं।
हर दिन लगभग चार हज़ार पाँच हज़ार तो कंटेंट शेयर हो ही रहे हैं सोशल मीडिया पे।
हाँ, फूड ब्लॉगर, रोड ट्रिप वैसा-वैसा करके हाँ।
बहुत ज़्यादा, हाँ। तो बस इन्हीं सब में अपने आप को ऊपर चमकाना था, वही कोशिश थी कि कुछ अलग करेंगे, अच्छा करेंगे और सबको प्राउड फील करवाएंगे।
हुँ। हुँ।
कोई भी पेरेंट्स हमें रोड पे देखे तो ना कहे कि अरे ये पेट दिखाती है या फिर ये ऐसे वीडियो बना के फेमस हुई है।
हुँ।
ये सब चीज़ें कहने को ना मिले, इस वजह से हमने अपने अलग तरीके से मेहनत करी।
हुँ।
और कोई भी जर्नी इतनी आसान नहीं होती है, तो आप लोग अगर मेहनत करते हैं निरंतर, कंटिन्यू रहना सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक वीडियो डालते हैं, लोग भूल जाते हैं कि अब आगे कुछ करना है, तो आप कंटिन्यू रहिए।
भूल जात
हमने वही चीज़ एक रखी हुई है जिसकी वजह से हम थोड़ा सा अच्छे फॉलोअर्स में गिना रहे हैं और आप लोग कह रहे हैं कि घमंडी हो गई है, फिर ये हो गई है।
ग्रो कर रहे हैं। हुँ। अच्छा, ऐसा लोग कह रहे हैं।
आपके बातें सर आंखों पे, आपके मुंह में घी शक्कर।
<laughs>
अगर हम लोग कहते हैं ना कि बहुत बड़ा आदमी हो गई है, उसको यही बोलते हैं कि आपके मुंह में घी शक्कर। भगवान करे हम बड़े आदमी बने और आप ऐसे ही आपको हम कहलवाने का मौका दें।
अच्छा एक अ, मेडल के साथ आपका फ़ोटो देखा था मैं।
कौन सा?
कब?
जब आपको रीच कर रहा था मैं, तभी मैं देखा कि एक वा- वो फाइट का था कुछ ऐसा।
हाँ। अच्छा।
हाँ।
अ, मैं मैं मैच खेल के आई थी दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम से, तो मेरे गोल्ड मेडल आए थे, तो उस टाइम भी ओपन मैच ही हुआ था, जो अभी पता चला कि वो ओपन था।
हम्म। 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 अच्छा।
जब रिसर्च किया ना, तो जब मैच छोड़ दिया तो पता चला कि वो भी ओपन मैच था, उसका भी कोई वैल्यू नहीं है।
वो तो जो भी चोट खाएगा बस सब जाए ही।
तो उस टाइम ना अ, <laughs> तो मीडिया वगैरह सब घर आए थे और सिर्फ मीडिया ही नहीं, जब मैं मेडल लेकर के आई थी तो पूरा गांव के लोग रोड पे थे, मिठाई का डब्बा लेके, फूल का माला पहना के।
हम्म,
वो वीडियो में मैं शेयर करूंगी, साइड में चलाइएगा आप, क्योंकि लोगों को लगता है कि मैं झूठ बोल रही हूँ ऐसा।
बिल्कुल चला देंगे।
जो स्टॉक में भी बोला था, तो हमको रोस्ट कर दिए थे।
हाँ। सबूत के तौर पे हम चलाएंगे भाई। <laughs>
जो स्टॉक की जो वीडियो थी उसमें भी हमें काफ़ी लोगों ने रोस्ट कर दिया, क्लिप को उठा उठा के, जो मैंने बोला था कि तेरह सौ रुपये लेकर के मैं पटना आई थी, मम्मी ने अपने आंचल से दिया था, तो लोगों ने उसमें मजाक बनाया कि तेरह सौ में पटना में कहाँ रूम मिलता है मुझे भी बताओ, वो भी छः महीने के लिए।
अच्छा। हाँ। हाँ।
लोगों ने ये नहीं सोचा कि कैसे सर्वाइव किया।
तो तो आप जॉब कर रही थी ना तब?
अरे तो वही तो बात हम कह रहे हैं ना कि छह महीने आके हम हॉस्टल ले लिए, छह महीने मेरे पास सेविंग थी भाई, नल्ला भिखारी घर के नहीं है हम।
हाँ। हाँ।
तेरह सौ माँ का प्यार था जो उन्होंने आंचल से निकाल के दिया।
जो आते समय माँ देती है वो।
हाँ हाँ, वो माँ ने दिया और वही लोगों ने उसको ट्विस्ट कर दिया कि तेरह सौ में कहाँ पटना में रूम है।
हाँ। हम्म। उनको लगा कि सिर्फ तेरह सौ रुपये लेकर आई हैं।
तेरह सौ रुपये भाई सेविंग था, महीने का पचास हजार रुपया पटना कमा, सॉरी गोपालगंज में कमाते थे, ठीक है। और वो सारा मेरा होता था क्योंकि घर पे ना ही रूम रेंट लगना है, ना ही बिजली का लगना है, ना ही राशन का लगना है, तो सारे पैसे मेरे होते थे वो। अब इसी बात है, बहन की शादी करनी है तो गहने भी मैं बनवा लेती थी। अब उन लोगों को लगा तेरह सौ में पटना में छह महीने के लिए भाई घर दे दो, ठीक है। बोला चलो कोई दिक्कत नहीं है, रोस्टिंग से लोग तो रोस्ट करवाते हैं खुद पे फेमस होने के लिए, हमारा लोग कर रहा है और क्या चाहिए। <laughs> वही सारी चीजें हैं।
हाँ, तो अब रैपिड फायर पे आते हैं हम। आपका फेवरेट मूव जो ताइक्वांडो में हो?
थ्री सिक्सटी। हाँ, इंस्टा थ्री सिक्सटी नहीं, ऐसे एक जगह खड़े हैं और ऐसे घूम के मार दिए थपाक फट सटक।
360 कैसे मारते हैं इसको? पाँव से घुमा के फट। ठीक। एक मूवी जो आप बार बार देख सकती हैं?
दंगल।
दंगल, वो रिलेटेड है।
यस।
ठीक।
हाँ।
फेवरेट खाना?
दाल भात भुजिया आलू के चोखा। बिहारियों का पहचान।
लास्ट बुक जो आपने पढ़ी हो?
क्या चीज?
लास्ट बुक जो आपने पढ़ी हो अभी हाल फिलहाल में?
हाँ। कोई बुक नहीं पढ़ी अभी हाल फिलहाल में।
अच्छा, आप नहीं पढ़ रही है, आप पीछा छोड़िए।
<laughs> पीछा छूटा नहीं कहेंगे, और हमें लगा कि नहीं हो गई वो चीजें तो मैंने ड्रॉप कर।
<laughs> हाँ। <clears throat> फेवरेट गाना आपका?
अ, गाना गाने नहीं आता है, बट एक वो ये नया में गाना आया है, गुलरी के फुलवा टिकवा बहिले ऐसे करके गाना एक आया है, गुलरी के फुलवा करके, बहुत ही फेमस सिंगर ने गाया है, तो ये हमें काफी ज्यादा अच्छा लगा।
भोजपुरी भी बता सकती हैं। मैं गाने को नहीं। हम्म।
और दीदी का जो वो गाना था स्वाति मिश्रा दी का, राम आएंगे, काफी ज्यादा अच्छा लगा।
हम्म। हम्म। फेवरेट स्पोर्ट्स?
ताइक्वांडो अलावा क्रिकेट।
ताइक्वांडो छोड़ के क्रिकेट खेलती हैं आप?
खेलना नहीं, देखना पसंद है।
अच्छा ठीक है।
यस।
आपका कोई निक नेम?
स्वीटी, घर पे सब कोई सिटी बुलाते हैं हमें।
सीटी। ठीक।
<laughs>
आ, कोई हॉबी जो अब तक लोगों को पता ना हो?
अ, मुझे ना वो क्राफ्ट करने का बहुत शौक है, पुरानी चीजों से नई चीजें बनाने का।
ओके।
किसी को पता नहीं।
एक चीज़ जो आप हमेशा अपने साथ लेके चलती हैं।
मेरी डायरी।
ओके। किस चीज़ से डर लगता है सबसे ज़्यादा आपको?
पानी।
Okay. Favourite festival?
Diwali, Chhath.
Chhath और दिवाली दोनों।
यस, इमोशन है।
हाँ, तो एक साथ ही वो है।
हाँ, दिवाली, छठ।
हम्म हम्म। एक वर्ड में आप अपने आप को डिस्क्राइब करेंगे तो क्या बोलेंगे?
मुसाफिर।
मुसाफिर। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने कीमती समय दिया।
Thank you so much.
कैसा लगा आपको यहाँ आकर?
पर्सनली मैं ये दूसरा पॉडकास्ट कर रही हूँ। पहले का तो वीडियो ही नहीं डाला क्योंकि अच्छे से रिकॉर्ड नहीं हुआ, और दूसरा ये बहुत ही ज़्यादा हमें अच्छा लगा।
हम्म।
इस तरह की चीज़ें होती रहनी चाहिए। ऐसा एक प्लेटफॉर्म है ये जहाँ पे आप अपनी बातों को रख सकते हैं, और जो एक मिनट की वीडियो में आप अपने ऑडियंस को नहीं बताते हैं कि आप क्या करते हैं और आपका बैकग्राउंड क्या है, वो इस प्लेटफॉर्म से आप बता सकते हैं कि आपकी जर्नी कैसी रही है, आप क्या करते हो या फिर कैसे हो। क्योंकि सबको लगता है कि सब कुछ हाथ में मिल गया है, बना बनाया मिल गया है, बट uh, कुछ ऐसी वीडियोज भी होनी चाहिए, कुछ ऐसी एक्टिविटी भी होती रहनी चाहिए जिससे ऑडियंस को पता चले कि उन लोगों का लाइफस्टाइल कैसा रहा है। तो हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, और मैं जो चीज़ें जोश टॉक पे नहीं बात कर पाई थी वो मैंने यहाँ पे किया, क्योंकि सब जगह बात करने का अलग-अलग प्लेटफॉर्म होता है, वहाँ कोई पूछने वाला नहीं होता है, जो है वो आपको अपने मन से करना है, और यहाँ आप तो सवाल कर रहे हैं उसका जवाब हम दे रहे हैं। बेहद अच्छा लगा।
ऑडियंस के लिए क्या कहेंगे?
ऑडियंस, ऑडियंस हमारी देवता होती है और उसी में कुछ राक्षस भी होते हैं।
<laughs>
तो सारे देवताओं को यही कहेंगे कि ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाइए। और बिहार की कोई भी लड़का हो या लड़की हो, कोई हो, मैं अपनी बात नहीं कर रही हूँ, तो कोई भी अगर आगे बढ़ रहा है तो उसे फुल सपोर्ट कीजिए, पूरा सपोर्ट कीजिए, क्योंकि वो आपके भरोसे ही वो कुछ भी चालू कर रहे हैं, बिजनेस हो गया या फिर कुछ भी हो गया, तो उन्हें सपोर्ट करते रहिए ऐसे ही, और प्यार मोहब्बत बनाए रखिए।
सही बात है।
और ये है हम srishti Rajput, और हमें सोशल मीडिया पे लोग लाइफ विद srishti के नाम से जानते हैं। और थैंक यू सो मच यहाँ बुलाने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी।
प्रणाम, गोड़ लागतानी।
प्रणाम। <laughs>